Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi. और जैसे आपको पता होगा मैं डेली, uh, आपको current affairs की सीरीज मैंने स्टार्ट की है। सो आज 23 मार्च है और आज की जो एमसीक्यू मैं डिस्कस करने वाला हूँ एग्जाम पर्सपेक्टिव से मेरा मानना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये आज का दिन बहुत ज़्यादा एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। ठीक है, सो आज के क्वेश्चन से एंड तक जरूर देखना क्योंकि एग्जाम में आपको इससे क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेंगे। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्या-क्या current affairs में न्यूज़ में है। That is on 23 March. Okay, let's start. सबसे पहला क्वेश्चन, और सबसे पहला क्वेश्चन ही सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है? Who became the first foreign head, पहला फॉरेन हेड बने हैं of government to receive the order of Druk Gyalpo the Bhutan highest civilian award. तो याद रखिए अवार्ड का नाम क्या है? अवार्ड का नाम है the order of Druk Gyalpo. Okay, ये भूटान का हाईएस्ट आपको याद रखना है सिविलियन अवार्ड है। ओके, और ये अवार्ड अभी किस पर्सनालिटी को दिया गया है? That is very important question. Exam में डन मानिए माना आएगा क्वेश्चन, क्योंकि पहली बार किसी फॉरनर को ये अवार्ड दिया गया है। किसने दिया? ऑफकोर्स भूटान ने दिया है। और उनका नाम क्या है? I think उनका इमेज मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ। और उनका नाम है नरेंद्र मोदी, मतलब देश के जो प्रधानमंत्री हैं उनको ये अवार्ड मिला है। आप देख सकते हैं, मैं आपको आंसर में दिखाता हूँ। प्राइम मिनिस्टर मोदी ने खुद ट्वीट करके thank you भी कहा है और बोला ये अवार्ड 40 करोड़ इंडियंस के लिए है, ये उन्होंने मेंशन किया है। तो देख सकते हैं प्राइम मिनिस्टर का ट्वीट है और वो पहले फॉरेनर है, फॉरेन हेड बन गए हैं जिनको ये अवार्ड दिया गया है। अब मैं अगर भूटान की बात करूं थोड़ा सा बैकवर्ड फॉरवर्ड लिंकेज में, तो भूटान की कैपिटल आपको पता होनी चाहिए, that is Thimphu. Okay, location आपको पता होनी चाहिए ऑफकोर्स किस साइड में, इंडिया के नॉर्थ ईस्ट अगर आपने देखा होगा तो आप देख सकते हैं भूटान की आपको ये लोकेशंस पता होनी चाहिए। ठीक है, चलो कमेंट बॉक्स में आप मुझे बताओ जो भूटान कंट्री है वो इंडिया के किस किस स्टेट की बॉर्डर्स को टच करती है। ओके, या आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि भूटान किस किस स्टेट की बॉर्डर्स को इंडिया में टच करती है। ठीक है, ये आपको मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करना है। ठीक है, भूटान के जो किंग है उनका नाम है याद रखिएगा वांगचुक करके आपको नाम याद रखना है, वो वहां के किंग हैं। और जो भूटान के पीएम है याद रखिए उनका नाम है तेनसिंग टोबगे। एटलीस्ट इतना तो आप याद रखिए वहां के पीएम कौन है, किंग कौन है और कैपिटल क्या है। ये बेसिक चीज आपको याद करना जरूरी है। और क्वेश्चन मैंने आपसे पूछ लिया है वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करके बताएंगे। ओके, चलिए सेकंड क्वेश्चन में आते हैं। सेकंड क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। वर्ल्ड वाटर डे 2024 कब सेलिब्रेट किया जाता है? वर्ल्ड वाटर डे बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कब सेलिब्रेट किया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। ठीक है, इसका करेक्ट आंसर बता दूं, that is 22 मार्च को हम सेलिब्रेट करते हैं world water day. Direct question है, ये आपको याद रखना है। थीम भी आपसे पूछ सकते हैं कि थीम क्या थी इस बार की, तो थीम मैं आपको बता देता हूं, that is water for peace. बहुत सिंपल सी थीम है कि नहीं, वाटर फॉर पीस, आप डायरेक्टली याद कर सकते हो इसे। ठीक है, तो वाटर फॉर पीस भी याद रखना है और 22 मार्च भी याद रखना है, वर्ल्ड वाटर डे हम सेलिब्रेट करते हैं। ओके, चलिए थर्ड क्वेश्चन में आते हैं। थर्ड क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिस तरह पहला दूसरा इंपॉर्टेंट था, थर्ड भी बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन क्या है? रिसेंटली विच ऑपरेशन, एक ऑपरेशन लॉन्च हुआ है, has been launch by Indian government ने लॉन्च किया है, किस लिए? टू रीलोकेट इंडियंस, इंडियंस को रीलोकेट करना है इन वॉयलेंस वेक्ड हैती। याद रखिएगा हैती कंट्री है, वहां से हमें अपने लोगों को याद रखिएगा क्या करना है, रीलोकेट करना है, कहां पर? To the neighbouring country Dominican Republic. Okay, तो याद रखिएगा डोमिनिकन रिपब्लिक में हमको अपने लोगों को शिफ्ट करना है, इसके लिए एक ऑपरेशन लॉन्च किया है, क्योंकि जो हैती कंट्री याद रखिएगा यहाँ पर अभी कुछ डिस्प्यूट्स चल रहे हैं, ठीक है। तो आप कहेंगे सही कंट्रीज कहाँ हैं? आप देख रहे हैं यूएस का मैप देखिए, आप नॉर्थ अमेरिका का मैप देखिए, नॉर्थ अमेरिका के नीचे आपको कैरेबियन सी दिखाई देगी, ठीक है। देखिए मैंने वही मैप बना रखा है कैरेबियन सी का, आप यहाँ पर देख सकते हैं ये है हैती, ओके, और ये है आपका याद रखिए डोमे-, डोमिनिकन रिपब्लिक, ओके। तो यहाँ से हम यहाँ शिफ्ट कर रहे हैं अपने लोगों को, ठीक है। इसके लिए हमने ऑफकोर्स डोमिनिकन रिपब्लिक को भी thanks कहा क्योंकि उन्होंने हमें हेल्प की है, और यहाँ पर अभी वॉयलेंस चला है इसलिए हमने ऐसा किया है। अब इस ऑपरेशन का नाम क्या है, ये जो ऑपरेशन चला रहे हैं, ये क्वेश्चन मैंने पूछा है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। इस ऑपरेशन का नाम आपने गंगा, पोलो ये सब सुने होंगे, इसका करेक्ट नाम आंसर है ऑपरेशन इंद्रावती, याद रखिएगा। आप देख सकते हैं हमारे जो फॉरेन मिनिस्टर हैं जयशंकर जी, उन्होंने ट्वीट करके भी बताया है, याद रखिएगा इस ऑपरेशन का नाम भी उन्होंने मेंशन किया है, India begins operation Indravati. Question done मानो ऑपरेशन इंद्रावती पर आपको एग्जाम में पूछा जाएगा, ओके। तो ये था आपका ऑपरेशन इंद्रावती का आंसर, ओके। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं कह रहा हूं ना आज के क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन क्या है, the second edition of trilateral exercises, जिसमें तीन कंट्रीज है, इंडिया है, मोजाम्बिक है, तंजानिया है, इसको शॉर्ट फॉर्म में आप आईएमटी कह सकते हैं, ठीक है, है ना। इनकी ट्राइलेटरल एक्सरसाइज है, ठीक है। तो याद रखिएगा इसका, अ, शॉर्ट फॉर्म है ट्राइलैट, याद रखिए ट्राइलैट इसका, अ, फुल फॉर्म शॉर्ट फॉर्म आप कह सकते हो। तो ट्राइलैट एक्सरसाइज है, अभी 21 मार्च से लेकर 29 march 2024 को एक्सरसाइज कंडक्ट हो रही है। मैंने पूछा ये एक्सरसाइज कहाँ ऑर्गेनाइज हो रही है, कहाँ पर कंडक्ट हो रही है, इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है, डायरेक्ट पूछा जा सकता है आपसे, ठीक है। कौन सी तीन कंट्रीज हैं ये भी पूछा जा सकता है। तो यार कि इंडिया, मोजाम्बिक और तंजानिया कहां पर हो रही है ये एक्सरसाइज, ठीक है। तो विशाखापट्टनम ऑप्शन आपको अलग सा दिख रहा होगा, बट आंसर वो नहीं है। Option C is the correct answer, that is याद रखिएगा जंजीबार जो कि तंजानिया में है और मापुतो जो कि मोजाम्बिक में है, ये दोनों जगह पर ये एक्सरसाइज हो रही है। आपको याद रखना ट्राइलेटरल एक्सरसाइज एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, है ना। और ये भी याद रखना है कि इस एक्सरसाइज में इंडिया की साइड से इंडिया प्रेजेंट कौन कर रहा है, I N S तिर और I N S Sujata जो है वो याद रखिएगा इस I am T जो इंडिया, मोजाम्बिक और तंजानिया की ट्राइलेटरल एक्सरसाइज है इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं, ओके। सो इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन आपके एग्जाम में डायरेक्टली पूछा जाएगा। तो देख सकते हैं ना कितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज के Current Affairs के लिए इंपॉर्टेंट है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, Who became the managing director and CEO Of what? Of Indian Bank Association, IBA की बात करूं, इंडियन बैंक एसोसिएशन, बैंकिंग की जो तैयारी कर रहे हो उनको तो पता ही होना चाहिए। वैसे ये अपॉइंटमेंट्स का भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इंडियन बैंक एसोसिएशन का भी कौन रिसेंटली सीईओ अपॉइंट हुए हैं, ऑप्शंस आपके सामने हैं, ठीक है। इसमें देखिए मैंने ऑप्शन थोड़ा कंफ्यूजिंग दिए हुए हैं, बट अगर जिसको नहीं पता है कोई बात नहीं, अभी याद करो। एम वी राव, याद रखिए उनकी इमेज बनी हुई है, एम वी राव अपॉइंट हुए हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं। एम वी राव जो है उन्होंने अतुल कुमार गोयल को सक्सीड किया है और नाउ एम वी राव, याद रखिएगा, international sorry Indian bank association के सीईओ और एमडी बन गए। अब आप कहेंगे ये क्या है इंडियन बैंक एसोसिएशन? 26 सितंबर 1946 में फाउंड हुई थी बैकवर्ड फॉरवर्ड लिंकेज में, और इसका हेडक्वार्टर जो है जनरली बैंकिंग का हेडक्वार्टर आप मुंबई महाराष्ट्र में ही देखेंगे। सो हेडक्वार्टर इसका मुंबई महाराष्ट्र में ही है, तो ये भी थोड़ा सा बैकवर्ड लिंकेज में आपको ये भी याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन नंबर सिक्स क्वेश्चन में आते हैं, विच स्पेस एजेंसी, ठीक है, और स्पेस एजेंसी का नाम देख लेते हैं, याद रखिएगा गाया स्पेस टेलीस्कोप, याद रखिएगा विच स्पेस एजेंसी, जिसमें अब स्पेस एजेंसी का नाम आपको बताना है। यहां पर मैंने पूछा Gaia space telescope has discovered two ancient streams of stars, जिसका नाम है शिवा और शक्ति, ठीक है। वो march 2024 में शिवा और Shakti the ancient stream of star discover किया गया है, ठीक है। किस स्पेस एजेंसी ने डिस्कवर किया है? क्योंकि गाया स्पेस टेलीस्कोप ने डिस्कवर किया है, ओके। तो किस स्पेस एजेंसी ने डिस्कवर किया ये मैंने आपसे पूछा है। अब आप नाम देख रहे होंगे शिवा शक्ति, तो आंसर आपके दिमाग में जरूर आ रहा होगा कि इसरो ही होगा सर, इसरो हो सकता है। कुछ लोग गेस कर रहे होंगे सर नासा होगा, ठीक है, बट इसका करेक्ट आंसर है यूरोपियन स्पेस एजेंसी, ESA, याद रखिएगा यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने इसको डिस्कवर किया है, न्यू डिस्कवरी हुई है, याद रखिए ग्रेटली एडवांस, जिसका मैंने आपको नाम बताया, याद रखिए शिवा और शक्ति। और यूरोपियन स्पेस एजेंसी की मैं बात करूँ तो इसका हेडक्वार्टर पेरिस फ्रांस में है। ओके, डायरेक्ट क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है आपसे और आपको ये आंसर देना पड़ेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, एक सेकंड में देख लूँ क्वेश्चन नंबर फोर्थ, ये सॉरी ये क्वेश्चन नंबर कौन सा है, ये सिक्स्थ क्वेश्चन था, ठीक है। चलिए सेवेंथ क्वेश्चन में आते हैं। सेवेंथ क्वेश्चन भी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। अगेन इंटरेस्टिंग क्वेश्चन क्या है, रिसेंटली रिसर्चर्स ने डिस्कवर किया है अ न्यू स्पीशीज, कहा कि डीप सी आइसोपोड, याद रखिएगा आप यहाँ पे इमेज देख सकते हैं, डीप सी आइसोपोड को डिस्कवर किया है, ओके, कहां पर, at the coast of Kerala, okay, और it is named after after which organisation, किस ऑर्गेनाइजेशन पे उसका नाम रखा गया है। Again a very interesting question, किस ऑर्गेनाइजेशन पे रखा गया, मैं नाम भी बताऊंगा क्या नाम रखा गया, पहले आपको उसका किस ऑर्गेनाइजेशन पे नाम रखा है आप देख सकते हैं। यहाँ पर मैंने डीआरडीओ लिख रखा है, इसरो लिख रखा है, ऐसे बहुत सारे ऑप्शंस लिख रखे हैं, okay, but I am directly going to the correct answer, इसमें आपको याद हो जाए करेक्ट आंसर है इसरो के नाम पर रखा गया है। अब आप सोचेंगे सर नाम क्या है इस आइसोपोड का, याद रखिएगा, तो मैं नाम बताया तो आपको जो नई species of a deep sea isopod मिला, याद रखिएगा ब्रूसोथोआ इसरो नाम याद रखिएगा, ब्रूसोथोआ इसरो इसका नाम रखा गया। तो अगेन इंटरेस्टिंग पॉइंट है, ठीक है। और अभी कोलम कोस्ट केरल से ये स्पीशीज डिस्कवर की गई है। इसरो आप सबको पता हो, इसरो के चेयरमैन कौन है, एस सोमनाथ, और 15 अगस्त 1969 में ये इसरो फॉर्म हुआ था, ओके। तो ये दोनों चीजें आपके लिए एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, okay. Next very very important question, अभी रिसेंटली आपने न्यूज में भी देखा होगा, इसरो ने सक्सेसफुली टेस्ट कर लिया है landing mission of reusable launch vehicle. जैसे आप लॉन्चिंग व्हीकल यूज करते हैं हम, तो यहाँ पर रीयूजेबल लॉन्चिंग व्हीकल की ओर मूव कर रहे हैं। ऑफकोर्स इससे हमको एडवांटेज होगा रीयूजेबल लॉन्चिंग व्हीकल से। ओके, याद रखिए मतलब हम एक व्हीकल्स को दोबारा भी यूज कर सकते हैं to launch the vehicle. Okay, तो रीयूजेबल लॉन्चेबल व्हीकल अभी हमने उसको टेस्ट किया है, कर्नाटका में टेस्टिंग हुई और सक्सेसफुल टेस्टिंग भी हुई। उसका नाम क्या रखा है, what it is called, अभी न्यूज़ में अगर आप देखोगे ना, गूगल में डालोगे तुरंत न्यूज़ में आ जाएगा। ऑप्शंस आपके सामने हैं, ठीक है, आकाश यान, विक्रम ऐसा करके नाम है, बट करेक्ट आंसर है पुष्पक। याद रखिए करेक्ट आंसर क्या है, that is Pushpak. आप यहां पर देख सकते हैं इसरो ने रिसेंटली सक्सेसफुल लैंडिंग मिशन जो है रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल का, उसका नाम पुष्पक रखा है, याद रखिएगा। और ये टेस्ट रेंज कहां पर, अभी रेंजिंग में कहां पर इन्होंने अभी टेस्टिंग की है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या है, that is Karnataka. Okay, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number ninth, again interesting question. अभी कौन सा पोर्टल लॉन्च किया गया, which portal has been launched by National Internet Exchange of India. जिसको नहीं पता ये क्या है, National Internet Exchange of India, ये एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, याद रखिए, जिसका काम है इंडिया में इंटरनेट पेनिट्रेशन को बढ़ाना। ओके, है ना। और उसके साथ साथ मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ने मिलकर एक पोर्टल लॉन्च किया है for the upcoming universal acceptance day के दिन, याद रखिएगा ये पोर्टल लॉन्च कर रहे हैं। उसका नाम क्या है, पोर्टल का नाम सीधा क्वेश्चन आपसे पूछा गया, उसका नाम अगर आपको पता हो तो आप मार्क कर सकते हैं, ठीक है। विच पोर्टल, ये पीआईबी ने प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो में भी कवर किया गया है। ऑप्शंस आपके सामने है, इसका करेक्ट आंसर है याद रखिएगा भाषा नेट पोर्टल। ओके, और भाषा नेट पोर्टल भी बड़ा अमेजिंग पोर्टल है। याद रखिए आज की डेट में हमारी लैंग्वेजेस की वजह से हम डिजिटली कनेक्ट नहीं हो पाते हैं, बट भाषा नेट पोर्टल का यही एजेंडा है। याद रखिएगा आप अपनी लोकल लैंग्वेजेस से भी डिजिटली कनेक्ट हो सकते हैं, ठीक है। तो भाषा नेट पोर्टल जो है आपको याद रखना है। अभी पोर्टल जो है resources information multiple Indian languages में, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा ऑडियंस जो है वो उनका डिजिटल पेनेट्रेशन, इंटरनेट पेनेट्रेशन हो सके। ओके, तो उसके लिए भाषा नेट पोर्टल जो है अभी रिसेंटली लॉन्च किया गया है, ठीक है। तो अब अपने नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, that is question number tenth. Okay, who won the men's single title at the world table tennis feeder जो बीरुट में हुआ है, याद रखिएगा बीरुट में हुआ है tournament in Lebanon. Of course Lebanon की कैपिटल जो है that is Beirut है। ओके, तो आपको याद रखना है who won, question है डायरेक्टली कि men's single title at world table tennis Federer Beirut tournament at Lebanon, जो अभी मार्च 21 2024 में ये इवेंट हुआ है, उसकी किसने जीता है ये इवेंट। अब ये कौन सा इवेंट है, टेबल टेनिस इवेंट है। ओके, तो हो सकता है आपको इनका नाम नहीं पता हो, इमेज मैंने यहाँ पर बना रखी है, इनका नाम जो है याद रखिए करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर बी है, याद रखिए सत्यान गणेशंकरन, याद रखिए गणेशंकरन, ये इनका करेक्ट आंसर है। तो इन्होंने अभी रिसेंटली याद रखिएगा Men single title at the world table tennis feeder Beirut tournament जो लेबनान में हुआ है वो इन्होंने जीत लिया है। ओके, तो डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा, स्पोर्ट्स के लिए एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, डायरेक्ट क्वेश्चन जो बिहार से देख रहे हैं, बिहार दिवस 2024 हम कब सेलिब्रेट करते हैं? डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया, इसमें ज़्यादा आपको डिस्कस नहीं करना है और इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर एट, 22 मार्च। याद रखिएगा 22 मार्च को, 22 मार्च को हम सेलिब्रेट करते हैं बिहार दिवस, क्योंकि बिहार स्टैब्लिश हुआ था 22 मार्च 1912 में। स्टेटहुड का दर्जा मिलता है 26 जैन 1950 में। यहाँ की कैपिटल आप सबको पता है पटना है और बिहार में टोटल डिस्ट्रिक्ट्स हैं 38। गवर्नर जो है राजेंद्र अरलेकर जो है एट प्रेजेंट गवर्नर है। सीएम सबको पता है नीतीश कुमार है। राज्यसभा सीट्स हैं 16 और लोकसभा में भी इलेक्शंस होने वाले हैं तो 40 सीट्स हैं बिहार में। ओके, तो ये कुछ अमेजिंग बैकवर्ड लिंकेज में मैं पॉइंट्स बता देता हूँ रिगार्डिंग बिहार। ओके, चलिए next question, this is very very important. Okay, who will be India's flag bearer at Paris Olympic Games 2024? आपको पता होगा अगला ओलंपिक जो 2024 में होने वाला है वो पेरिस में होने वाला है। ओके, तो इंडिया का फ्लैग बियरर कौन होगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गया क्योंकि अभी रिसेंटली ही डिक्लेयर किए गए हैं। ये उनकी इमेज है, बहुत फेमस प्लेयर हैं, I hope आपको पता होगा। इनका करेक्ट आंसर जो है याद रखिए शरद कमल। ओके, तो शरद कमल जो कि एक फेमस आपको याद रखना है ही टेबल टेनिस प्लेयर है। ओके, और ये पैरा ओलंपिक याद रखिए जो इंडिया का पेरिस में ओलंपिक्स होने वाला है उसके इंडिया के साइड से फ्लैग बियरर बनेंगे। ठीक है, तो फ्लैग को लेके स्टार्ट करेंगे ये। ठीक है, फ्लैग बियरर जो है इनको बनाया गया है। ठीक है, और पेरिस ओलंपिक आप सबको बता दूं जिसको नहीं पता, 26 जुलाई 2024 से लेके 11 अगस्त तक ये चलेगा और वेन्यू तो क्लियर ही है, पेरिस लिखा हुआ है, तो फ्रांस में ये इवेंट हो रहा है। ओके, तो एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है वो लास्ट क्वेश्चन है आज का, what is a significant about Arvind Kejriwal arrested by ED? आपने सुना होगा एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने अभी रिसेंटली अरेस्ट किया है किसको, दिल्ली के सीएम को। क्वेश्चन है क्या इंपॉर्टेंट इसमें लग रहा है। क्वेश्चन है, पहला स्टेटमेंट है कि कोई पहली बार कोई पॉलिटिशियन को अरेस्ट किया गया है, फर्स्ट टाइम कोई सिटिंग सीएम अरेस्ट हुआ है, ओके, कोई पर्सन लिक्वर स्कैम में फर्स्ट टाइम अरेस्ट हुआ है, ठीक है, या ईडी ने अरेस्ट किया after obtaining the court order. ये सब ऑप्शंस यहाँ पर दिए गए हैं, बट ये सिग्निफिकेंट इसलिए क्योंकि पहली बार कोई सिटिंग सीएम, याद रखिएगा first time, correct answer B है, first time a sitting CM has been arrested in India. अब आप कहेंगे सर अभी झारखंड में भी तो अरेस्ट किया था, वो झारखंड में याद रखिएगा उन्होंने रिजाइन कर दिया था तब उनको अरेस्ट किया गया। तो सिटिंग सीएम जो थे, और इन्होंने तो रिजाइन किया नहीं है, तो सिटिंग सीएम फर्स्ट टाइम जो अरेस्ट हुए हैं वो अरविंद केजरीवाल ही है। तो don't get confuse with, याद रखिएगा जो झारखंड के सीएम थे उनसे कंफ्यूज मत हो जाना, ठीक है। तो correct answer option number B है। ओके, और अब आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि अरविंद केजरीवाल का अरेस्ट जो लिक्वर स्कैम में हुआ है वो सही है कि गलत है आपके अकॉर्डिंग, ठीक है, क्योंकि आपने इसके बारे में पढ़ा होगा। तो what you think कि, इस टाइम पर यह अरेस्ट होना सही है कि नहीं, आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर मेंशन करिएगा। एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट की अगर मैं बात करूं तो आपको पता होगा ये जो इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है, ठीक है, जो भी ऑफेंसेस होते हैं मनी लॉन्ड्रिंग से रिलेटेड या तो जो फॉरेन एक्सचेंज लॉस को वॉयलेट करता है उसके लिए याद रखिएगा मल्टी डिसिप्लिनरी ये ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है ईडी, याद रखिए that is directorate of enforcement. Okay, जिसको नहीं पता है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर आती है, याद रखना है। डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू जो है उसके अंदर, जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर डिपार्टमेंट है उसके अंदर ये फंक्शन करती है ईडी। ओके, जिसका हेडक्वार्टर कहां पर है? न्यू दिल्ली में है। ये फॉर्म हुई थी फर्स्ट मई 1956 में। एट प्रेजेंट इसके चेयरमैन या डायरेक्टर कौन है, ठीक है, ईडी के, इनका नाम है राहुल, राहुल गांधी नहीं, राहुल नाम है। अब आपको पूरे पूरा नाम जो है कमेंट बॉक्स से मेंशन करिए, क्योंकि ईडी देखिए राहुल गांधी ईडी के बारे में इतना बोलते रहते हैं, उन्हीं के नाम का कोई डायरेक्टर है जिनका नाम राहुल मैंने आपको बता दिया। पूरा नाम आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करके बताइएगा। ओके, तो ये थे बड़े amazing questions regarding what, regarding, uh, date मैंने अभी आपको बता ही दिया है कि इसकी जो डेट थी दैट इज 23 मार्च, और क्वेश्चंस ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे। ओके, तो, अ, आगे अब मैं आपको बता दूं, आपको अगर लेक्चर पसंद आया और आप हमें कुछ कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं तो ये हमारा क्यूआर कोड है, फ़ोन पे, पेटीएम, गूगल पे नंबर भी मेंशन है। If you want to donate to us, आप डोनेट कर सकते हैं। ये एक वॉलंटरली डोनेशन होता है, इफ़ यू आर केपेबल, याद रखिएगा तो ही डोनेट करिएगा। If you are not capable, अगर आप नहीं डोनेट करना चाहते हैं कोई बात नहीं, आप वीडियो को लाइक करिए, वीडियो को शेयर करिए, उससे भी हमारी हेल्प होती है। तो आप शेयर कर भी हमारे वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा। अगर आप वीडियो को कंट्रीब्यूट नहीं करना चाहते हैं, कंट्रीब्यूट कर सकते हैं इफ़ यू वांट। ओके, अब आप लोग सोच रहे होंगे सर आपने Current Affairs तो बता दी आज की, ओके, और मैंने ये भी बताया ये सेशन बहुत इंपॉर्टेंट था। अब आप सोच रहे होंगे सर सब्जेक्ट्स का क्या होगा, हमारे पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, क्या Current Affairs की कोई बुकलेट है? बिल्कुल, मैं अपने Handwritten Notes जो मैंने अभी पढ़ाया याद रखिएगा, कंप्लीट आपको मेरे Current Affairs की बुकलेट मिल जाएगी हैंड रिटन के फॉर्म में, प्लस अदर सब्जेक्ट्स। मैंने अभी आपको यहाँ बताया 14 सब्जेक्ट्स हैं, कितने बुकलेट्स हैं? 14 बुकलेट्स हैं, जैसे एनवायरनमेंट की बुकलेट, ओके, और ये सारे नोट्स हैंड रिटन हैं, एग्जाम में टोटली अपडेटेड हैं, ये आपको नोट्स मिल जाएंगे, ठीक है। आर्ट एंड कल्चर हो, इंडियन पॉलिटी हो, सारी चीज़ों के याद रखिएगा Handwritten Notes आप बाय कर सकते हैं। अब आप सोचेंगे सर कैसे बाय कर सकते हैं Handwritten Notes, नीचे मेरा कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ, आप उस पर कॉन्टैक्ट करिए और ये नोट्स को आप अपने घर में कोरियर करवा सकते हैं। ओके, आप चाहते हैं नहीं सर कोरियर नहीं कराना, बहुत कॉस्टली पड़ रहा है हमको, हम सॉफ्ट कॉपी फॉर्म में बाय करना चाहते हैं, तो सॉफ्ट कॉपी फॉर्म में भी आप बाय कर सकते हैं। याद रखिए आपको मुझे व्हाट्सएप करना पड़ेगा, नीचे नंबर मेंशन है, या तो आप कॉल भी कर सकते हैं। ओके, इंडिविजुअल सब्जेक्ट्स भी बाय कर सकते हैं, तो उसके लिए आपको मुझसे कॉन्टैक्ट करना पड़ेगा। आप चाहें तो Application से भी इन कोर्सेज को बाय कर सकते हैं। आपको क्लासेस प्लस नोट्स दोनों लेने हैं तो आप Application डाउनलोड करिए, वहां पर आपको याद रखिएगा देवाशीष क्लासेस लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूं, वहां से जाकर आप ऐप को डाउनलोड करिए। ओके, और सारी क्लासेस भी आपको वहां पर अवेलेबल हो जाएंगी। ओके, और याद रखिएगा अगर आप यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं या अदर किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, यूपीएससी की कर रहे हो तो पूरा complete pre plus mains plus optional की classes plus answer writing plus NCERT plus previous year question सब कुछ प्रैक्टिस कराऊंगा। कॉन्टैक्ट करिए मेरे व्हाट्सएप नंबर पे, मुझे कॉल करिए, या तो आप डायरेक्टली Application से भी आप विजिट कर सकते हैं। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला हूँ, ऐप डाउनलोड करो, फिर आप जाकर विजिट कर सकते हो, याद रखिएगा। और सारी क्ला-, क्लासेस आपको वहां पर अवेलेबल हो जाएंगी और लाइफ टाइम एक्सेस रहेगा। एक बार आपने पे कर दिया उसके बाद आपको पे करने की जरूरत भी नहीं है और Lectures भी अपडेट होते रहेंगे, याद रखिएगा। तो सारी करंट भी फ्यूचर की आपको मिलती रहेगी। ओके, अदर एग्जाम प्रिपरेशन करो, स्टिल आप ऐप को विजिट करो, आप कॉन्टैक्ट करिए, आपको नोट्स आप बाय कर सकते हो और एग्जाम के लिए आपको बहुत कुछ हेल्पफुल होगा। ओके, मैंने जिस तरह आपको प्रॉमिस किया मैं daily current affairs लाता रहूँगा, तो आप याद रखिए वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, वीडियो को शेयर ज़रूर करिए, क्योंकि ऐसे लेक्चर्स बनाने के लिए हमें आपके साइड से सपोर्ट चाहिए। सो प्लीज़ आप वीडियो को शेयर ज़रूर कर दिया करिए जब भी आप देखा करें, और पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए। फर्स्ट टाइम चैनल को विजिट कर रहे हो, याद है कि पहली बार इस यूट्यूब चैनल में आए हो, तो एक बार Application, एक बार हमारे सॉरी चैनल को विजिट करो, आप प्लेलिस्ट को विजिट करो, आपको अमेजिंग अमेजिंग लेक्चर्स मिलेंगे और एग्जाम पर्सपेक्टिव से वो लेक्चर्स बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे। ओके, कोई डाउट क्वेरी है कमेंट बॉक्स ओपन, आप कमेंट कर सकते हैं। ओके, और अगर आपको कुछ हमसे पूछना है वो भी आप कमेंट कर सकते हैं। Okay, so thank you everyone, और प्लीज़ मैं एक बार और जाते जाते बोलूँगा वीडियो को शेयर ज़रूर करके जाइएगा। Thank you everyone, जय हिंद, जय भारत।